Guys, welcome back to education IQ. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा वीडियो है ना, वो है Indian army एस्पिरेंट्स के लिए। जिन बच्चों ने भी सीबीटी एग्ज़ाम दिया हुआ है Indian army agniveer के लिए, जो पिछले महीने हुआ था 17 अप्रैल से लेके 26 अप्रैल तक, उनके लिए एक बहुत गुड न्यूज़ निकल के आ रही है। Indian army की जो वेबसाइट है वहाँ पे कुछ चेंजेस देखने को मिले हैं, जिससे मैं आपको बताऊंगा कि आपका जो Result है ना वो किस डेट पे आएगा, तो वो मैं आपको पूरा बताऊंगा। इस वीडियो में हम लोग जो है ना पूरी चर्चा करेंगे, ठीक है। किस किस बारे में हम लोग चर्चा करेंगे कि इसका फिजिकल कब होगा, फिजिकल की डेट आ चुकी है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सेकंड मैं आपको बताऊंगा ये जो भर्ती हुई है इसकी वैकेंसीज कितनी है, इसके बारे में मैं आपको पूरा बताऊंगा। थर्ड हम लोग बात करेंगे कि इसका कट ऑफ कितना होगा, कितने नंबर पे आपको जो है वो फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा Indian army के द्वारा। और फोर्थ हम लोग बात करेंगे जो भी बच्चे Indian army agniveer में सेलेक्ट होंगे उनकी जो है ना वो जॉब प्रोफाइल कैसी होगी, कितनी उनको सैलरी मिलेगी गवर्नमेंट के द्वारा, पहले साल में कितनी सैलरी होगी, दूसरे साल में कितनी सैलरी होगी और तीसरे साल में कितनी सैलरी होगी, और आफ्टर फोर इयर्स आपको टोटल कितना पैसा मिलेगा, तो उसके बारे में भी हम लोग जो है ना वो कंप्लीट डिटेल में पढ़ेंगे। और चौथा हम लोग बात करेंगे कि जब आप agniveer बन जाओगे आपको साल में कितना छुट्टी मिलेगा, पूरे चार साल में आपका लीव प्लान क्या होगा, आपको कितनी छुट्टी दी जाएगी गवर्नमेंट के द्वारा। और फोर्थ हम लोग बात करेंगे जो सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग बात है कि कितने बच्चों को जो है वो आर्मी सेलेक्ट करेगी परमानेंटली आफ्टर फोर इयर्स, मतलब चार साल के बाद कितने बच्चों को आर्मी जो है वो परमानेंट आर्मी का मेंबर बनाएगी और बाकी जो बच्चे हैं उनको जो है वो रिटायर कर देगी। तो उसके बारे में भी हम लोग जो है वो कंप्लीट डिटेल में पढ़ेंगे। जो पूरी प्रोसेस चेंज हुई है army bharti की, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो पूरा हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो कोई भी बच्चा जो है ना वो वीडियो मिस मत करना यार, आपको स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक पूरा वीडियो देखना, आपको सब कुछ पता चल जाएगा। आपकी Result डेट क्या होने वाली है, आपकी जॉब प्रोफाइल कैसी होगी, कितने बच्चों को लिया जाएगा और जो परमानेंटली बच्चे सेलेक्ट होंगे उनका क्राइटेरिया क्या होगा, किस बेसिस पे उनको लिया जाएगा, क्या फिजिकल के बेसिस पे लिया जाएगा या फिर कोई और प्रोसेस होगी, तो इसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल में पढ़ते हैं। तो पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग। सबसे पहले मैं बात करूंगा, लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि आपकी Result डेट क्या होगी और आपका जो फिजिकल है उसकी डेट क्या है, आर्मी वेबसाइट पे नई क्या हलचल हुई है, तो इसके बारे में मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, लेकिन हम लोग स्टार्टिंग से देखेंगे। देखो, पहले जो आर्मी का पैटर्न था वो क्या था, ऑफलाइन एग्ज़ाम होता था। इस बार जो एग्ज़ाम हुआ है ना वो बच्चों का ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ है।
तो इसके बाद जो है ना काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं। क्या होता था पहले पहले फिजिकल में बहुत ज़्यादा भीड़ लग जाती थी, 500-600 बंदों को जो है वो एक एक ग्रुप में छोड़ा जाता था। लेकिन आपके लिए सबसे अच्छी खबर ये है कि अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि रिटन एग्ज़ाम में जो है ना काफ़ी ज़्यादा बच्चे बाहर हो जाएंगे और फिज़िकल में जो है इतनी भीड़ नहीं लगेगी, क्योंकि जो बच्चे एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे उनको ही जो है वो फिज़िकल के लिए बुलाया जाएगा। तो आपके पहले हम लोग बात करेंगे कि इसमें वैकेंसीज़ कितनी आने वाली है। तो ये जो रिक्रूटमेंट हो रही है ना, ये हो रही है लगभग तीन चार साल बाद, क्योंकि आपको पता है पिछले तीन चार साल से आर्मी ने कोई भी वैकेंसी जो है वो नहीं निकाला था, क्योंकि कोरोना भी चल रहा था और बहुत ज़्यादा इशू चल रहे थे। उसके बाद आर्मी ने क्या किया, अपनी पॉलिसीज़ जो है वो चेंज कर दी। पहले आर्मी वालों को परमानेंट रखा जाता था बीस सालों के लिए, उसके बाद आर्मी ने ये जो agniveer वाला क्राइटेरिया लेकर आए चार साल का। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें जो है ना वो बम्पर वैकेंसीज होंगी, मतलब बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है इसमें। तो आपको क्या करना है, टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। मैं आपको कट ऑफ के बारे में सीधा सीधा बताता हूँ। इसमें जो है ना हंड्रेड मार्क्स का आपका पेपर है और पैंतीस नंबर आपका जो है वो क्वालिफाइंग है। तो जिन बच्चों ने पैंतीस नंबर तक भी पेपर किया है ना, वो भाई फिजिकल के लिए लग जाओ, क्योंकि फिजिकल में बहुत ज़्यादा बच्चे जो है वो बाहर हो जाएंगे। क्योंकि आर्मी का जो फिजिकल होता है ना, सबको पता है सोलह सौ मीटर सबके बस की बात नहीं है। तो जो बच्चे एक्सीलेंट मार सकते हैं, रनिंग में तेज़ हैं और जिनके नंबर पैंतीस से ऊपर बन रहे हैं, वो बच्चे फिजिकल में लग जाओ। सोलह सौ मीटर की जम के प्रैक्टिस करो, चिनअप्स की प्रैक्टिस करो, जिगजैग बैलेंस की प्रैक्टिस करो, ताकि आप जो हैं वो सीधा जाके एक्सीलेंट मार के अपने चांस जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बना सकें। ये मत सोचो कि मेरे सिर्फ पैंतीस मार्क्स हैं, इतना कट ऑफ जाएगा, क्योंकि इस बार वैकेंसीज़ का किसी को भी पता नहीं है। लेकिन सबको ये पता है कि वैकेंसीज़ बहुत ज़्यादा होंगी, क्योंकि जो ये रिक्रूटमेंट हो रही है ना, ये बहुत सालों बाद हो रही है। तो कट ऑफ के बारे में मैं आपको सीधा बता देता हूँ, कट ऑफ आपका जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा कितना जाएगा किसी को नहीं मालूम है। लेकिन अगर मैं प्रेडिक्शन करूं तो आपका जो कट ऑफ है वो पचपन से लेके पैंसठ के बीच में ही जाएगा, अगर ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा। कम से कम कित, कितना भी जा सकता है, कोई आपको गारंटी के साथ नहीं बोल सकता है। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि जिनके भी क्वालिफाइंग मार्क्स हैं पैंतीस से ऊपर हैं, वो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दो। अब हम लोग बात करेंगे कि इसकी जो है ना वो जॉब प्रोफाइल क्या होने वाली है, मतलब कितनी आपको सैलरी मिलेगी, किस तरह से आपकी जॉब होगी, किन लोकेशंस पे आपकी जॉब होगी जो agniveer जाएंगे। तो मैं आपको साल दर साल आपकी जो है वो पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो पहले मैं आपको बताता हूं कि आपकी पहले साल की सैलरी कितनी होगी। पहले साल की जो आपकी सैलरी होगी वो होगी तीस हज़ार, ठीक है, फर्स्ट ईयर। तो ये होगा पूरा इक्कीस हज़ार जो आपका होगा आपको इन हैंड मिलेगा, मतलब आपको हाथ में जो पैसा मिलेगा वो इक्कीस हज़ार होगा। टोटल आपकी सैलरी तीस हज़ार होगी।
और जो थर्टी परसेंट आपको जो है ना नौ हज़ार जो है वो कंट्रीब्यूशन टू अग्निवीर कॉर्पस के फंड के नाम पे आपको मिलेगा। तो आपकी जो पूरी सैलरी है वो हो जाएगी इक्कीस प्लस नौ हज़ार मतलब तीस हज़ार। और सेकंड ईयर में आपकी जो सैलरी है वो बढ़ के तेईस तैंतीस हज़ार हो जाएगी, ठीक है। आपको इन हैंड जो पैसा मिलेगा वो तेईस हज़ार सौ मिलेगा, ठीक है। और ninety nine thousand sorry nine thousand nine hundred जो आपको मिलेगा वो फंड के द्वारा मिलेगा। आपकी टोटल सैलरी जो है वो हो जाएगी तैंतीस हज़ार। वैसे ही अगर हम लोग तीसरे साल की बात करें तो आपकी सैलरी बढ़ के छत्तीस हज़ार पाँच सौ हो जाएगी, जिसमें आपको जो है पच्चीस हज़ार पाँच सौ अस्सी जो है आपको इन हैंड पैसा मिलेगा और आपके फंड में जो पैसा जाएगा वो जाएगा दस हज़ार नौ सौ पचास। वैसे ही फोर्थ साल मतलब चौथे साल में आपकी जो सैलरी होगी वो होगी चालीस हज़ार और इन हैंड जो आपका पैसा मिलेगा वो मिलेगा अट्ठाईस हज़ार और बारह हज़ार जो है आपके फंड में डाला जाएगा पैसा। तो टोटल जो आपको कंट्रीब्यूशन होगा वो होगा पाँच लाख, ये आपको फंड के द्वारा पैसा दिया जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे जब आपका एग्जिट होगा पाँच साल बाद, सॉरी चार साल बाद, तो आपको जो है ना वो ग्यारह लाख लगभग इसके आसपास जो है ना सेवा निधि पैकेज मिलेगा, आपके अकाउंट में जो है वो पैसा आएगा। तो आपको जो है ना अब ये सैलरी जो मैंने बात की तीस हज़ार तैंतीस हज़ार, इसमें जो है आपको अलाउंस अलग से मिलेंगे। अगर आप किसी हार्ड जोन में जाओगे जैसे श्रीनगर वगैरह जाओगे तो आपको सत्रह हज़ार मिलेगा, या किसी और हार्ड जोन में जाओगे तो उस हिसाब से आपको जो है वो अलाउंस मिलेंगे, जैसे डीए हो गया और भी इसमें जो है वो पैसा ऐड होगा, ठीक है। तो उसका भी आपको जो है वो पैसा मिलेगा। उसके बाद क्या है, अब मैं आपको बताऊंगा जो बच्चे जानने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं, क्योंकि हर बच्चा जो है वो परमानेंट सेलेक्ट होना चाहता है आर्मी में। लेकिन आर्मी का जो क्राइटेरिया है ना, आर्मी ने बोला हुआ है कि सिर्फ 25% बच्चों को जो है हम लोग परमानेंट जो है वो आर्मी में भर्ती करेंगे चार साल के बाद। तो वो किस बेसिस पे करेंगे मैं आपको थोड़ा-थोड़ा आइडिया देता हूँ। देखो यहाँ पे सीधा-सीधा लिखा हुआ है कि ये जो प्रोसेस होगी वो एकदम ट्रांसपेरेंट तरीके से होगी, मतलब इसमें कोई भी गफला नहीं होगा। तो बिल्कुल इसमें आपका जो क्राइटेरिया होने वाला है ना वो यही होगा कि आप जो है अपना फिजिकल मेंटेन करके रखो। फिजिकल में आप लोग जो है वो नंबर वन पे होने चाहिए, अच्छे होने चाहिए, अच्छा आपका फिजिकल होना चाहिए। आपको कोई भी जो है ना वो पनिशमेंट नहीं मिलनी चाहिए, मतलब आपका जो रिगार्ड है वो अच्छा होना चाहिए, आपकी सर्विस जो है वो चार साल के अंदर एकदम क्लीन होनी चाहिए। तो जिन बच्चों को भी अभी से ही अब जो है वो परमानेंट सेलेक्ट होना है वो अपना फिजिकल जो है वो चार साल के अंदर जो है ना वो बिल्कुल मेंटेन करके रखना। सोलह सौ मीटर हो गया, चिनअप्स, पुशअप्स, इनमें जो है आप लोग अच्छा रहना, ठीक है। तो उसके बाद आपकी जो सिलेक्शन होगी ना वो एकदम पक्की हो जाएगी, क्योंकि इसमें कोई भी जो है वो गफला नहीं होने वाला है। एक तो आपका फिजिकल होगा और शायद जो है आपका एक छोटा मोटा एग्जाम भी जो है वो आर्मी ले सकती है, उस बेसिस पे जो है पच्चीस परसेंट बंदों को जो है वो परमानेंट सेलेक्ट किया जाएगा।
अब मैं बात करूंगा कि आपको जो है छुट्टी कितना मिलने वाला है। जो भी बच्चे Army agniveer में सेलेक्ट होंगे उनको कितना छुट्टी मिलेगा साल में या फिर चार साल में उनको कितना छुट्टी मिलेगा, उनका मेडिकल छुट्टी कितना होगा, उसके बारे में मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा। तो आपका जो Army agniveer में जो भी बच्चा सेलेक्ट होगा ना, उसको जो छुट्टी मिलेगा वो बस तीस दिन का मिलेगा। मतलब साल के तीस दिन ही एक महीना आप लोग जो हैं छुट्टी जा सकते हो, क्योंकि आपका जो सर्विस है ना वो छोटा है। आपका जो सर्विस है वो सिर्फ कितना है, सिर्फ चार साल के लिए है। जो उसके बाद जो बच्चा परमानेंटली सेलेक्ट हो जाएगा Army agniveer में, उसको जो है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, उसको वैसे ही छुट्टी मिलेगा जैसे आपका 90 डेज़ का क्राइटेरिया है, तीन महीने का जो छुट्टी दिया जाता है। लेकिन जो बच्चा आर agniveer का सर्विस करेगा चार साल का, उनको सिर्फ एक महीना ही जो है वो छुट्टी मिलेगा। अगर मैं बात करूं कि अगर आप बीमार हो जाओगे तो आपको मेडिकल छुट्टी मिल सकता है, लेकिन उसके लिए जो है ना आपको डॉक्टर की रिकमेंडेशन चाहिए। मतलब डॉक्टर आपको लिख के देगा, जो मेडिकल प्रोफेशनल होगा, उसके बाद जो है वो आपको सिक लीव जो है वो मिल सकता है। अब मैं आपको बताता हूं कि आपका जो इलाज होगा ना, मतलब अगर आप बीमार हो गए तो आपको जो है मिलिट्री हॉस्पिटल की जो है वो सर्विस प्रोवाइड होगी, आपको बेनिफिट्स मिलेंगे, जो भी कैंटीन के बेनिफिट्स रहते हैं आर्मी में वो आपको जो है वो पूरे मिलेंगे, लेकिन वो आपको सिर्फ चार साल के लिए मिलेंगे। जो भी बच्चा उसके बाद परमानेंटली सेलेक्ट हो जाएगा, जो बच्चा 25% बच्चों में आ जाएगा, उसको जो है फिर वो कैंटीन के जो बेनिफिट्स होंगे वो लाइफ टाइम के लिए मिलेंगे। लेकिन जो बच्चे चार साल के बाद रिटायर हो जाएंगे उसके बाद उनको जो है ना तो कैंटीन के बेनिफिट मिलेंगे, ना ही जो है वो मिलिट्री हॉस्पिटल के बेनिफिट मिलेंगे। लेकिन चार साल तक जो है वो आपको कंप्लीट जो है वो आर्मी बेनिफिट प्रोवाइड जो है वो करेगी। ठीक है, अब मैं बात करूंगा जिसके बारे में मैंने आपको बताया था कि आपकी जो है Result डेट जो है वो क्या होगी। तो मैं आपको बताता हूं आपकी Result डेट के बारे में। आर्मी की जो वेबसाइट है ना वहां पे बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए हैं पिछले दो तीन दिन से। अगर मैं बात करूं तो आर्मी की जो वेबसाइट है ना वहां पे एक ऑप्शन जो है वो अपडेट हुआ है। कौन सा ऑप्शन? सीईई Result. मतलब आपका जो ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ था ना उसका जो Result है वो आपको सामने दिख रहा है, सीईई Result. लेकिन अभी तक जो है ना वो आपका Result जो है वो अपडेट नहीं किया है आर्मी ने। लेकिन जैसे ही ये चीज़ जो है वो आर्मी में चेंज हुई है तो उससे आप लोग जो है वो अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपका जो Result है ना वो तुरंत जो है वो आने वाला है। मतलब कभी भी आपका Result जो है वो आ सकता है। तो मैं आपको सीधे सीधे बता देता हूं कि आपकी जो Result डेट होगी वो कौन सी होगी। यो मैं आपको Result डेट बताऊंगा उसको आप लोग प्लीज़ नोट करके रखना, उसके अंदर में जो है वो आपका Result आएगा। तो आपकी जो Result डेट है ना वो होगी 20 से लेके 25 मई तक गारंटीड मैं बोल रहा हूँ आपका Result जो है वो इन दिनों के बीच में आ जाएगा, क्योंकि आपका जो फिजिकल है वो जल्द ही होने वाला है। अगले महीने सेकंड वीक ऑफ जून से आपका जो है वो फिजिकल स्टार्ट होने वाला है। तो नेचुरल सी बात है कि आपका Result जो है वो आ जाएगा। मैं तो आपको बोल रहा हूँ कि आपका जो Result है ना वो आज शाम तक भी आ सकता है या फिर कल परसों तक तो आपका Result जो है वो आ जाएगा, क्योंकि आपको जो है आर्मी वेबसाइट पे सामने सामने चेंजेस दिख रही हैं, क्योंकि वहाँ पे सीधा लिखा हुआ है सी ई ई Result. ये ऑप्शन आपको पहले आर्मी की वेबसाइट पे नहीं दिखता था, तो इसीलिए ये ऑप्शन जो है वो आर्मी ने जो है वो अपलोड किया हुआ है। तो इस डेट को आप लोग नोट कर दो, इस डेट पे जो है आपका Result जो है आपके सामने होगा। तो जिन बच्चों के भी अच्छे मार्क्स हैं वो प्लीज़ यार रनिंग की अच्छी तैयारी शुरू कर दो, और जैसे ही आपका Result आएगा ना तुरंत मैं पाँच मिनट के अंदर अंदर आपको वीडियो लेके आ जाऊंगा। तो वहाँ पे आपको मैं पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगा Result की। तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकॉन को दबा दो, ताकि जब भी मेरा वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मैं आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दूंगा, और अगर कोई भी चेंजेस आएगी फिजिकल को लेके, मेडिकल को लेके, तो मैं आपको कंप्लीट डिटेल में बता दूंगा। एक बात मैं आपको और बता देता हूँ कि अपने आप को जो है वो फिट रखना, आपको चोट नहीं लगना चाहिए, क्योंकि आपको मेडिकल देना है आर्मी का, और आर्मी का जो मेडिकल होता है ना वो थोड़ा सा हार्ड होता है। मतलब बहुत सारे बच्चे जो है वो मेडिकल में बाहर होते हैं। तो कुछ दिन के लिए अपने आप को फिट रखो, रनिंग की तैयारी करो, अच्छा खाओ, अच्छी डाइट रखो, ताकि आप लोग जो हैं एक अच्छे agniveer जो हैं वो बन सकेंगे। तो कट ऑफ मैंने आपको पहले ही बता दिया है, इसका जो कट ऑफ है वो लगभग 65 नंबर से लेके 75 नंबर तक जो है वो चांसेस है। लेकिन फिर भी मैं आपको यही बोलूँगा कि जिन बच्चों ने भी, जिन बच्चों के भी मार्क्स क्वालिफाइंग मार्क्स हैं 35 से ऊपर हैं, वो बच्चे प्लीज़ यार फिजिकल में लग जाओ, क्योंकि बहुत अच्छा मौका है, बहुत ज़्यादा वैकेंसीज़ हैं। तो ये जो मौका है ना वो आपको जो है वो नहीं खोना है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। प्लीज़ जिन बच्चों को भी वीडियो अच्छा लगा है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि जब भी मेरा नेक्स्ट वीडियो आएगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो। ओके बाय, जय हिंद। पी टट्टी।